हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। चलिए मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी खुश होंगे, जहां भी होंगे मुस्कुराते होंगे, परेशानियों को दूर करके आप खुद खुशी मना रहे होंगे। चलिए, तो आज हम आए हैं आपके लिए लेके एक प्यारा सा लेक्चर फिर से, और जो आज हमारा लेक्चर है वो है Gymnosperm पे। तो ध्यान देंगे कि अभी तक हमने जो वीडियो बनाया है रिलेटेड टू प्लांट क्लासिफिकेशन, उसमें हमारा क्रिप्टोगैम्स जो है वो ख़त्म हो गया है। दैट मीन्स स्पोर प्रोड्यूसिंग करने वाले जो भी प्लांट्स थे उसके बारे में हमारा लेक्चर हो चुका है, जिसमें अलगी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं फैनरोगैम्स। फैनरोगैम्स यानी सीड बियरिंग प्लांट, जिसमें आपका Gymnosperm भी आता है और एंजियोस्पर्म भी आता है। तो आज हम लेंगे लेक्चर किसके ऊपर में, Gymnosperm के ऊपर में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल पे अगर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, अपने दोस्तों अपने भाई बहनों से ज़रूर बताएं, शेयर करें उनके साथ वीडियो। और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक मत कीजिए, वीडियो देखिए आप, और अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। और लाइक कर रहे हैं तो वहीं बेल आइकन पे जो है आप क्लिक कर दीजिए, ताकि अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए जो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए शुरुआत करते हैं Gymnosperm के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों पढ़ेंगे हम कि Gymnosperm का मीनिंग होता है क्या। तो जिम्नोस एंड स्पर्म, जिम्नोस का मीनिंग होता है नेकेड। जिम्नोस का मीनिंग होता है नेकेड, दैट मीन्स कि इनका जो सीड्स है, अच्छा स्पर्म का मीनिंग क्या होता है, सीड्स, यानी जिनका सीड्स के ऊपर में कोई एक्स्ट्रा कवरिंग ना हो। जनरली तो सीड के हर एक सीड में कोट होते हैं, उसकी कवरिंग होती है, लेकिन एक्स्ट्रा कोट ना हो। जैसे आपको पता होगा बच्चों कि आप जब एंजियोस्पर्म की बात करते हो, किसी फ्रूट्स को खाते हो, तो फ्रूट्स क्या है, फ्रूट्स भी एक कवरिंग है जो सीड्स को प्रोटेक्ट कर रहा है, सीड को नरिशमेंट दे रहा है। लेकिन जो आपके Gymnosperm होते हैं इनमें ऐसा कोई भी स्ट्रक्चर नहीं होता है। Gymnosperm में सिर्फ सीड के कोट होते हैं, सीड के ऊपर में कोई इन्वेलप या एक्स्ट्रा कवरिंग नहीं होता है। और इसीलिए Gymnosperm का जो नाम है उसमें इसका मीनिंग क्या होता है, नेकेड सीड, यानी किसी भी तरह का कोई एक्स्ट्रा कवरिंग नहीं होता है। चलिए, तो पहला मेंबर हम पढ़ रहे हैं फैनरोगम्स का। तो Gymnosperm यानी क्या, Gymnosperm का मीनिंग यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा, जिम्नोस का मीन्स होता है नेकेड, स्पर्म मतलब क्या, सीड्स। तो जिसका सीड्स क्या हो, नेकेड हो, किसी भी तरह का कोई कवरिंग ना हो। Gymnosperm क्या होते हैं, मोस्टली एवरग्रीन होते हैं, पेरेनियल होते हैं एंड वुडी होते हैं।
तो बच्चों आपने देखा होगा समर सीजन आते ही आपके आजू बाजू के प्लांट जो है अपना लीफ छोड़ देते हैं, इस पूरे के पूरे लीफ गिर जाता है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिसीडियस प्लांट बोलते हैं। मतलब उन्होंने अपना लीफ क्या कर दिया, पूरा गिरा दिया। लेकिन एवरग्रीन प्लांट्स ऐसे प्लांट्स होते हैं थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल भर उनमें ग्रीनरी रहेंगी। तो इसीलिए आप देखते होंगे कश्मीर, जम्मू, शिमला, कुल्लू, मनाली, इन सब में जो प्लांट दिखते होंगे आपको, ये जब भी आप देखोगे, जिस सीजन में भी देखोगे ना, ग्रीन ही दिखेंगे, इनमें से लीव्स गिरते नहीं हैं। और इसीलिए इसको एवरग्रीन मतलब एवरी टाइम ग्रीन ऐसा बोला जाता है। पेरेनियल, तो बता दो बच्चों प्लांट्स तीन टाइप के होते हैं, एनुअल, बाइनियल एंड पेरेनियल। तो एनुअल यानी जो प्लांट अपना लाइफ साइकिल जो है एक साल में कंप्लीट कर लेता है, जितने भी आप क्रॉप्स वगैरह करते हो सब एनुअल प्लांट्स है। जैसे कपास है, गॉसिपियम जिसे हम बोलते हैं, कॉटन प्लांट्स, ये सब दो साल लगा देते हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे भी प्लांट्स है, वैसे तो गॉसिपियम एक साल में भी हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो दो साल में अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं। जैसे अगर हम अदरक की बात करते हैं, मीन्स टर्मरिक है, जिंजर हो गया अदरक, और टर्मरिक यानी कि हल्दी, ये सब प्लांट दो साल में अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करते हैं। देन ये क्या होते हैं, वुडी होते हैं। अच्छा, पेरेनियल का मैंने मीनिंग नहीं बताया। पेरेनियल यानी जो मोर देन टू ईयर्स हो, है ना, जैसे आम है या बाकी प्लांट्स है आपके सराउंडिंग में, जामुन होगा, गुआवा है ना, अमरूद है, ये सब मल्टीपल ईयर्स तक सर्वाइव करते हैं। देन उसके बाद वुडी, वुडी यानी क्या, हार्ड, तो इनका स्टेम काफ़ी क्या होता है, हार्ड होता है। देन अगर हम बात करेंगे Gymnosperm का, तो इनका जो प्लांट स्ट्रक्चर है वो अनब्रांच्ड भी होता है और ब्रांच भी होता है। अनब्रांच्ड कैसे पता चलेगा, नारियल देखा है आपने, नारियल प्लांट देखो एकदम सीधा सीधा ऊपर जाता है। गन्ना का प्लांट आपने देखा है, सीधा सीधा ऊपर जाएगा। मेज यानी मक्का का प्लांट आपने देखा है, सीधा सीधा ऊपर जाएगा, उससे कहीं बाजू से कोई ब्रांचिंग निकलता है क्या, नहीं, तो उसे हम अनब्रांच्ड बोलते हैं, जिसका एग्जाम्पल साइकस है। ये आपको किसी भी गार्डन में दिख जाएगा। ब्रांच्ड में जो है ये पाइनस आता है, जिसमें बहुत सारे ब्रांचिंग होते हैं। देन इसका जो लीव्स रहता है ये किस तरह का रहता है, क्राउन के जैसे, जैसे होते थे ना राजा महाराजाओं के सर पे क्राउन रहता था, ताज रहता था, वैसे टाइप में रहते, ऊपर में जाके ऐसे फैले हुए रहते हैं। आएंगे हम, फोटोग्राफ भी दिख जाएंगे आपको। देन ये जो प्लांट्स होते हैं इस पे male and female flower like structure होता है। आपके बुक में गलती से फ्लावर बोल दिया है, लेकिन फ्लावर जिम, Gymnosperm में नहीं होता है, फ्लावर सिर्फ एंजियोस्पर्म में होता है। तो फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर है, फ्लावर नहीं है। तो इनमें आपको क्या दिखेगा, तो ये स्ट्रक्चर कहाँ पे दिखेंगे, ये जो मेल एंड फीमेल के फ्लावर के जैसा स्ट्रक्चर है वो दिखता है कहाँ पे, स्पोरोफिल। स्पोरोफिल यानी कि phyllis word means related to leaves, तो लीव्स के ऊपर में स्पोर, स्पोर वाला region, that is the sporophyll.
देन ये जो प्लांट्स होते हैं इसमें सीड्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इसके ऊपर में कोई भी नेचुरल कवरिंग प्रेजेंट नहीं होता है। ये प्लांट्स में फ्लावर एंड फ्रूट्स नहीं होता है, Gymnosperm में फ्लावर एंड फ्रूट्स नहीं होता है। एग्जाम्पल जो है आपका इसमें साइकस है, पाइसिया है, पाइसिया यानी क्रिसमस ट्री आपने तो देखा ही होगा, साइकस भी आपने देखा है। थूजा जिसको आप विद्या की देवी भी बोलते हो, विद्या प्लांट भी बोलते हो, बचपन में हम इसे बुक में रखते थे ताकि हमें नॉलेज बढ़ जाए, जिसको मोर पंखी भी बोलते हैं। पाइनस यानी कि देवदार। तो चलो बच्चों, मैं आपको सबसे पहले एक बार फिर से आपके पॉइंट्स को थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आपको ध्यान में रखे कि आपको क्या-क्या याद रखना है। तो Gymnosperm में सीड्स कैसे होते हैं? नेकेड होते हैं। ये एवरग्रीन होते हैं, through out the year green रहते हैं। मल्टीपल ईयर में इनका लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है। इसका स्टेम जो है बॉडी होता है, मतलब हार्ड होता है। ये अनब्रांच्ड और ब्रांच दोनों फॉर्म में आपको दिखेंगे। इनके लीव्स जो है वो क्राउन यानी कि, अ, ताज के जैसे रहते हैं। देन इसका फीमेल और मेल फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर है और उसे ही हम क्या बोलते हैं, स्पोरोफिल बोलते हैं। देन इनका जो सीड्स है उसके ऊपर में कोई भी नेचुरल कवरिंग प्रेजेंट नहीं है। इनके पास जो फ्लावर और फ्रूट्स है वो एब्सेंट है, फ्लावर एंड फ्रूट्स नहीं है। साइकस है, पैसिया है, थुजा है, पाइनस है और जिसे देवदार भी बोलते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स हो गए किसके, तो Gymnosperm के। अब हम इसके फोटोग्राफ देख लेंगे। तो यहाँ पे ये साइकस का फोटोग्राफ्स आप देखेंगे, आप बोलेंगे हाँ मैंने तो बिल्कुल ये तो देखा है हमारे बाजू के ही गार्डन में। यस, आपने साइकस देखा है। पाइनस देखेंगे, इसमें ब्रांचिंग दिख रहा है। साइकस में आप देख सकते हो कि क्राउन लाइक है लीफ दिख रहा है आपको, yes. And then Christmas tree, ये भी आपने अपने गार्डन में देखा होगा। थुजा भी ये आप अपने गार्डन में देखे होंगे। तो बच्चों अब मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला, अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से हमें एक एनर्जी मिलती है। अगर आपको वीडियो बहुत पसंद आया है और लेक्चर का कौन सा पार्ट आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया, आपने जो थ्योरी पढ़ा वो, तो वो आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको थ्योरी अच्छा लगा। अगर आपको ये प्यारे प्यारे फोटोग्राफ्स अच्छे लगे तो आप इसके बारे में बता सकते हो कि कौन सा प्लांट्स आपको सबसे प्यारा देखने को मिला और आप किस प्लांट्स को अपने गार्डन में लगाना चाहोगे, ये भी आप कमेंट ज़रूर कीजिए। और आपका दिन शुभ हो, मैं यही चाहूँगा। आप मुस्कुराते रहिए। Thank you so much.